दुनिया के सात अजूबे कौन से हैं? एक, चीन की दीवार। चीन ने अपनी सुरक्षा के लिए अपनी सभी सीमाओं को एक दीवार से घेर दिया था, जिसे चीन की दीवार कहते हैं। इस दीवार का निर्माण सातवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक हुआ था। ये दीवार पूर्वी चीन से लेकर पश्चिमी चीन तक फैली है। इसकी लंबाई लगभग 6400 किलोमीटर है, वहीं इसकी ऊंचाई करीब 35 फीट है। वहीं इसकी चौड़ाई की बात करें तो इस दीवार पर 10 आदमी एक साथ आराम से चल सकते हैं। इस दीवार को बनाने में उस समय मिट्टी, पत्थर, लकड़ी, ईंट आदि का उपयोग किया गया था। माना जाता है कि इस दीवार के निर्माण में करीब 20 से 30 लाख लोगों ने अपना जीवन लगा दिया था। टू, taj mahal. भारत के आगरा शहर में स्थित taj mahal दुनिया के सात अजूबों में से एक है। इसका निर्माण शाहजहां ने 1632 में करवाया था। इसकी ऊंचाई तिहत्तर मीटर है। कहते हैं इस इमारत को बनाने में लगभग पंद्रह साल का समय लगा था। इस taj mahal को बनवाने के लिए शाहजहां ने दुनिया भर से सफ़ेद संगमरमर का पत्थर मंगवाया था। सफ़ेद संगमरमर से बना taj mahal पूरी तरह से सफ़ेद है और जिन मजदूरों ने इसे बनाया था शाहजहां ने उनके हाथ कटवा दिए थे ताकि वो ऐसी चीज़ दोबारा ना बनवा सके। ये करीब सत्रह हेक्टेयर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है और इसे बनाने के लिए बीस हजार से भी ज़्यादा मजदूरों ने काम किया था। taj mahal के आसपास कई सारे इमारतें और बाग बनाए गए हैं जो इसे और भी खूबसूरत बनाते हैं। इसे देखने के लिए हर साल ढेर सारे पर्यटक आते हैं। तीन, petra. petra जॉर्डन में स्थित एक ऐतिहासिक नगरी है। इसकी स्थापना तीन एक दो बीसी की गई थी। ये पूरी इमारत पत्थरों को तराश कर बनाई गई थी। इस इमारत के लगे सारे पत्थर लाल रंग है, इसलिए इसे रोज सिटी के नाम से जाना जाता है। petra को यूनेस्को द्वारा एक विश्व धरोहर होने का दर्जा भी मिल चुका है। कहा जाता है कि इस नगरी आपको पत्थर से तरासी गई एक से बढ़कर एक इमारतें देखने को मिलती हैं। ये ब्राजील के रियो डी जेनेरो में स्थापित ईसा मसीह की एक प्रतिमा है जो दुनिया की सबसे ऊंची मूर्तियों में से एक है। यह मूर्ति तिजुका फॉरेस्ट नेशनल पार्क में कोकोवाडो पर्वत की चोटी पर स्थित है। आपको बता दें कि इस मूर्ति का आधार 31 फीट है, जिसे मिलाकर इसकी कुल ऊंचाई 130 फीट बनती है। वहीं इसकी चौड़ाई अट्ठानवे फीट है। इसका वजन लगभग 635 टन है। माना जाता है इसका निर्माण 1922 और 1931 के बीच किया गया था। कहा जाता है कि इस प्रतिमा को बनाने में कुल दो पचास शून्य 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 डॉलर खर्च हुए थे। चार christ redeemer ये ब्राजील के रियो डी जेनेरो में स्थापित ईसा मसीह की एक प्रतिमा है जो दुनिया की सबसे ऊंची मूर्तियों में से एक है। यह मूर्ति तेजुका फॉरेस्ट नेशनल पार्क में कोकोवाडो पर्वत की चोटी पर स्थित है। आपको बता दें कि इस मूर्ति का आधार 31 फीट है, जिसे मिलाकर इसकी कुल ऊंचाई 130 फीट बनती है, वहीं इसकी चौड़ाई अट्ठानवे फीट है। इसका वजन लगभग 635 टन है। माना जाता है इसका निर्माण 1922 और 1931 के बीच किया गया था। कहा जाता है कि इस प्रतिमा को बनाने में कुल दो पचास शून्य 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 डॉलर खर्च हुए थे। पाँच माचू पिच्चू। माचू पिच्चू दक्षिण अमेरिकी देश पेरू में स्थित एक ऐतिहासिक स्थल है जहां कोलंबस पूर्व युग इंका सभ्यता रहा करती थी। समुद्र तल से इस ऐतिहासिक स्थल की ऊंचाई 2430 मीटर है। इसका निर्माण 1400 के आसपास इंका साम्राज्य के राजा पचाकुती ने करवाया था, जिस पर बाद में इस जगह पर स्पेन ने आधिपत्य कर लिया था और इसे ऐसे ही छोड़ दिया था, जिसके बाद यहाँ की सभ्यता समय के साथ लुप्त हो गई। लेकिन 1911 में अमेरिका के इतिहासकार हिरमा विंघम ने इसकी खोज की थी और इस ऐतिहासिक स्थल को दुनिया के सामने लाया था। इसे lost city of the Inca के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ की सबसे प्रसिद्ध जगह का नाम इंका ट्रेल है, क्योंकि इस ट्रैक से पर्वत की चोटियों पर सूर्योदय का नज़ारा काफी खूबसूरत दिखाई देता है। इस ट्रैक के बहुत अधिक संकरा होने के कारण इस पर 500 से ज़्यादा पर्यटक नहीं जा सकते हैं। इस जगह की पुरानी इमारतों की मरम्मत कराकर इसका 30 प्रतिशत तक पुनः निर्माण किया गया है, ताकि ये दिखने में खूबसूरत लग सके। छह कोलोसियम यह इटली देश के रोम नगर के मध्य निर्मित विशाल स्टेडियम है। प्राचीन काल में यहाँ जानवरों की लड़ाई, जानवरों की लड़ाई, खेलकूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि हुआ करते थे। इसका निर्माण तत्कालीन शासक वेपियन ने सत्तरवीं बहत्तरवीं ईस्वी के मध्य प्रारंभ किया और अस्सीवीं ईस्वी में इसको सम्राट टाइटस ने पूरा किया था। यह विश्व की बहुत पुरानी वास्तुकलाओं में से एक है। हालांकि प्राकृतिक आपदा और भूकंप आदि से ये थोड़ा बहुत नष्ट हुआ है, लेकिन आज भी इसकी विशालता वैसे ही है। इस स्टेडियम में प्राचीन काल में पचास हजार से अस्सी हजार लोग एक साथ बैठ सकते थे। इस स्टेडियम को कंक्रीट और रेत से बनाया गया है। अपनी विशालता के कारण ये दुनिया के सात अजूबे में शामिल है। Seven Chichen Itza. Chichen Itza Mexico का प्राचीन और विश्व प्रसिद्ध मायन मंदिर है, जिसका निर्माण 600 ईसा पूर्व में हुआ था। आपको बता दें कि यह मंदिर पाँच किलोमीटर के दायरे में फैला हुआ है। यह मंदिर पिरामिड की आकृति का है, जिसकी ऊंचाई उन्यासी फीट है। इसके ऊपर जाने के लिए चारों ओर सीढ़ियां बनाई गई हैं। इसकी हर दिशा में इक्यानवे सीढ़ियां हैं। इस तरह कुल मिलाकर इसमें तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां हैं, जो एक साल के तीन सौ पैंसठ दिन का प्रतीक है।